आजसे जो रिमधीन है वैसे तो और आज में जो और घरवद के लिए किस तरीकर अपमने बालों कि लेँग्र आसा कार सकते हैं लेकिन जैसे महां गर्व करती थी तो आज यद्जूर किया है तो Sum leafiska सचेट सब्हस दीज जीए तो उसको भी हटाने में आप इसका यूज कर सकते हैं आप इस रामीटी को किसी भी सीजन में यूज कर सकते हैं इसका कोई साइड इफक्ट नहीं है क्योंकि नेचुरल चीजों से बनाए गई है तो आज का जो डियाई वाई है वो हर कोई लगा सकता है बच्चों पर भी आप इसको एपलाई कर सकते हैं कोई टैंसल निया कोई साइड इफक्ट उनकी स्केल पे नहीं होगा तो चली फिर व है रोज और यह रोज ही आपके बालों पर कमाल करने वाला है तो इन तीनों चीजों को मिक्स करके किस तरहीं से हम डियावाई बना s dobrा सकते हैं वो भी हिए देख लेते एक पैन लेना है पैन के अंदर आपको एक गिलास पानी डाल दिना एक गिलास पानी डालने के बाद हम तो आप करी लिवज यूज कर सकते हैं, आपके हेर वाइट हो रहे हैं, तो आप करी लिवज यूज कर सकते हैं, हेर फॉल हो रहा है, तो आप करी लिवज यूज कर सकते हैं, सीजनल हेर फॉल है, तो भी आप करी लिवज यूज कर सकते हैं, कोशिज करिए कि आप यहां पर फ उसके बाद आपको लेने हैं फ्लावर, रोज फ्लावर, मैं यहां पे चार रोज फ्लावर का यूज करूँगी, पी एच को बैलेंस करता है, जो ओईल है आपकी स्कल्प पे आता है, जिसके वजे से हेर फोल हो जाता है, और मतलब की जो पॉलूशन है या फिर जो डर्ट हो कई बार और उसकी वज़े से आपकी ग्रोथ भीरूश जाती है, तो उस ओईल को ग्रीशिनेस को घटाएगा, बालों को हाइट्रेट करेगा, यह जो डियाईवाई है, ओली स्कल्प वाले, ड्राय स्कल्प वाले, नॉर्मल स्कल्प वाले, हर कोई इसको लगा सकता है, इसक पक जाएगा, लेकिन जो हमारा करीली उज़ है, वो पकने में थोड़ा सा टाइम लेगा, लो फ्लेम के उपर, आप इसे कम से कम 10 मिनट के लिए पकाएगे, ताकि आपका एक ग्लास पानी हाफ रह जाए, तो जैसे ही आपको लगता है, कि आपका एक ग्लास पानी आधा रह गया है, तो आप ग्यास को बंद कर देंगे, और पानी को ठंडा होने के लिए रख देंगे, अब आपको याद होगा कि हमारा एक इंग्रीडिट अभी भी बचा हुआ है, जो है हमारा अलोईरा जेल, जैसे ही आपका पानी ठंडा हो जाएगा, आप इन पत्तों के समेथ, इसको एक मिक्सर जार के अंदर डाल लेंगे, अब बारी आती है हमारा जो फ्रैस अलोईरा जैल है, उसे आपको छिलके समेथ, जहां पर उसके उपर डोट से थे, या फिर थोड़ा सा ख्राब आपको लगता, वहां से हलका सा कट कर दीजिए, मेरी तरह है, जैसे मैंने इस के अंदर हम इसको स्टेंड कर लेंगे, स्टेंड करने के बाद आपका जो पानी है कुछ इस तरीके का आपको दिखेगा, अब जिनको लगता है कि फ्रैस अलोईरा जैल मिलना इंपोशिबल है, और आप हमेशा से ही पैकिंग वाला यूज करते हैं, तो आपको सबसे पहले करी लिज और जो हमारे रोजबेटल है, उनको पानी के साथी घुमा लेना है, और उसके बाद एक चमच, दो चमच आप अलोईरा जैल जो पैकिंग वाला है, वो मिक्स कर सकते हैं, यानि पानी बनने के बाद उस जूस के अंदर मिक्स कर सकते हैं, अगर अपने बालों पे नहीं लगाया है तो इसके अंदर oil डाल के mix करके लगाया जा सकता है अगर oil लगाया हुआ है तो आप इस remedy को ऐसे ही अपने बालों पर लगा सकते हैं आपको इसे एक spray bottle के अंदर भर लेना है और अपने बालों के उपर लगा लेना है ठीक आए बात ही हाँ वे समझ में कि जो आपके बाल बीच में से टूटते हैं वो टूटना बंद हो जाएंगी और यह magic एक ही बार के यूज में नहीं होने वाला है उसके लिए आपको आज का DIY लगातार यूज करना पड़ेगा तब जाके आपके बालों की जो प्रोब्लम है खांस करके जो आपकी हेर ग्रो निकल पा रहे हैं तो वो एकदम से रिफ्रेंस होके वहां से आपके बालों का उगना शुरू हो जाएगा रोज फ्लावर इतना बहतरे इन तरीके से काम करता है वैसे तो मैं आप लोगों को सुझेस्ट करेंगी कि आप रोज पैटल का ही यूज करें लेकिन अगर कई बार का यूज भी कर सकते हैं लेकिन वो जब ना मिले तब आपको यूज करना है इस डियाइवाई को आप स्टोर करके नहीं रख सकते हैं हमेजा आपको अपने बालों में फ्रेंस डियाइवाई लगाने चाहिए ताकि जैसे हम बोलते हैं ना कि अगर आप फ्रेंस खाएंगे जैसा खाएंगे वैसा ही आपका मन होगा तो जैसा आप अपने बालों पर लगाएंगे फ्रेंस तो उतने ही फ्रेंस आपके बालों से समझाएं चली जाएंगी बात करूं कि इसे आपको कितनी बार लगाना है आपको इसे वीक में दो से तीन बार लगाना है दिन में रात म अगर आप comfort हैं और आप चाहते हैं कि आपके वालों में बहुत ज्यादा problem हर वो शोल हो जाएं तो रात में ही beneficial होगा ये आपके लिए इसे लगाईए और इसको लगा के हलका सा सुखा के चोटी बना ले या फिर जुड़ा बना के आप सो जाएंगे या फिर अगर आपके पास ज्यादा time नहीं है तो at least इसे दो घंटे तक आप अपने scalp पर रखेंगे और उसके बाद आप शैंपू कर देंगे जो भी आप शैंपू यहां पर यूज करते हैं यह जो DIY है यह बहुत कमाल का हो सकता है हर एज में इसका यूज किया जा सकता है एक हमें डेंडर की बहुत ही जजादा ब्रोग्लम है तो यह DIY आपके डेंडर्फ को कंट्रोल करने में बहुत मदद करेंगा अगर आपके हाड़ोट मालों की तो अब lihat तो ऐसे प्र जोजितमक्राइक बहुत करेंग अगर आपके बालों की हँनृ निरेस्मेंट रिगा मैं इसा कोशिस करती हूं कि मैं अच्छे इफेक्टिव टिकाऊ डियाइवाई लेके आऊं जो आपके बालों के लिए अच्छी हो अगर आपको आज का डियाइवाई अच्छा लगा है वीडियो पसंद आया है तो मेरी एक ही रिक्वेस्ट होती है कि प्लीज मुझे मोटिव करने के लिए वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब के बना बिल्कुल भी मज़ जाएगा मैं मैं में जाती हूं एक और प्याइस अच्छी वीडियो में तब तक के लिए बहुत सब्सक्राइब पानी पीएं खुश रहें खिस रखें बाई